नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BSA tricky classes में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं vdo gram panchayat vikas adhikari का। आज हमारे पास 2016 का प्रीवियस पेपर है। इसको दोस्तों हमने डाउनलोड किया है UKSSSC की वेबसाइट से, तो आप लोग विजिट कर सकते हैं फिलहाल www.ukssc.job.in से, ठीक है। तो आज हम लोग दोस्तों पूरा ये प्रीवियस ईयर का पेपर आप लोग के सामने फिलहाल सॉल्व करने वाले हैं। I hope आप सभी को पसंद आएगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज की अपनी क्लास को। बात करते हैं दोस्तों आज के अपने सबसे पहले क्वेश्चन की। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन दिख रहा है, शिरीष के फूल, ये किसकी रचना है? आराम से दोस्तों जो पेपर को जल्दी से जल्दी सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। टोटल 100 क्वेश्चन है, तो जल्दी से जल्दी दोस्तों मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा और आप लोग को आंसर बताऊंगा। तो आज के इस पेपर से आप लोग अपना आइडिया लगा सकते हैं कि कैसे आप लोग के सामने जो आप लोग का वीडियो का एग्जाम आने वाला है, किस तरीके के क्वेश्चन आप लोग के सामने रहेंगे। आइए देख लेते हैं। तो दोस्तों फिलहाल आप लोग देखें, यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है आपका सीरीज के फूल, ये किसकी रचना है? तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूँ फिलहाल इसका राइट आंसर दोस्तों आप लोग का फिलहाल ये है आप लोग का हजारी प्रसाद द्विवेदी की, ठीक है। सीरीज के फूल दोस्तों किसकी रचना है? यह है हजारी प्रसाद द्विवेदी की। अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आप लोग का क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है दोस्तों वो आसमान का पर्यायवाची है? कौन सा शब्द जो है दोस्तों वो आसमान का पर्यायवाची है? अनल, गगन, पवन, सुमन। तो आप सभी को पता है दोस्तों आसमान का जो पर्यायवाची शब्द है ये क्या है? गगन है। अच्छा, तो थर्ड क्वेश्चन देखिए दोस्तों आप लोग का क्या है, साधु शब्द का स्त्रीलिंग है, साध्वी, भक्तिन, सन्यासिन या फिर पुजारिन। तो क्या होगा फिलहाल इसका राइट आंसर? तो आप लोग को दोस्तों बता दें साधु शब्द का जो राइट जो आप लोग का स्त्रीलिंग है, जो शब्द का जो सही रूप है स्त्रीलिंग का, वो है दोस्तों तीसरे वाले का आप लोग का ए वाला साध्वी, साधु का साध्वी। क्लियर है ना? ओके, अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, आराम से जल्दी जल्दी क्वेश्चन को पढ़ते हैं, ठीक है ना। इससे आप लोग को आइडिया लग जाए कि कैसा क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में आने वाले हैं। फिलहाल देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या है, उत्तराखंड का आंचलिक कथाकार जो है किसे माना जाता है? फणीश्वर नाथ रेणु जी को, शैलेश मटियानी जी को, मंगलेश डबराल जी को या फिर लीलाधर जगूड़ी जी को, सॉरी। तो आप लोग बताइए फिलहाल। उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि फोर्थ का जो राइट आंसर है फिलहाल ये है आप लोग का बी वाला शैलेश मटियानी जी। क्या है दोस्तों? शैलेश मटियानी जी। हाँ, और दोस्तों यहाँ पर आप लोग को ये बात बताते हैं, अगर आप लोग के पास भी कोई भी प्रीवियस ईयर का एग्जाम का अगर कोई भी प्रीवियस ईयर पेपर है तो आप लोग हमें व्हाट्सअप पर हमारा नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, तो उस व्हाट्सअप ग्रुप पर आप लोग सेंड कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल नंबर भी मैंने आपको प्रोवाइड करा रखा है, तो आप लोग जितने भी पेपर आप लोग के पास प्रीवियस ईयर के पड़े हैं आप लोग सबको सारे के सारे हमें सेंड कर दीजिए, ताकि दोस्तों उसका सोल्यूशन हम आप लोग तक पहुंचा सकें, ठीक है। तो जिसके भी पास प्रीवियस ईयर के पेपर हैं वो सभी लोग अपने सेंड कर दीजिएगा, ठीक है। तो फिलहाल अब बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन आप लोग का क्या है, हाँ तो देखिए दोस्तों फिफ्थ क्वेश्चन में आपका क्या है, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? नीरस, पारिवारिक, उज्ज्वल, अतिथि। कौन सा दोस्तों इसमें जो शब्द है बिल्कुल सही है? तो दोस्तों आपको बता दें क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो राइट आंसर है यह है अतिथि। यहाँ पर अतिथि जो शब्द है इसकी वर्तनी शुद्ध है, बाकी सारे वर्ड आप लोग के जो हैं गलत लिखे हैं, ठीक है ना। अच्छा देखिए फिलहाल सिक्स क्वेश्चन देखिए आप लोग का क्या है यहाँ पर, एक तवे की रोटी क्या छोटी, सॉरी क्या छोटी क्या मोटी, इस लोकोक्ति का तात्पर्य क्या है? तवे की रोटी सभी एक समान है, सभी श्रेष्ठ हैं, रोटी के प्रकार के बारे में बात हो रही है। तो फिलहाल दोस्तों आप लोग क्या बात करें सिक्स क्वेश्चन के, सिक्स क्वेश्चन का जो राइट आंसर है यह है सभी एक समान है। तो सभी क्या है, एक समान है। एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी, इसका अर्थ है सभी एक समान है। निम्नलिखित में से कौन सी बोली उत्तराखंड की नहीं है? गढ़ीवाली, भोजपुरी, कुमाऊनी, जौनसारी। तो दोस्तों फिलहाल क्वेश्चन नंबर 7 का जो राइट आंसर है ये है भोजपुरी। भोजपुरी जो है दोस्तों ये उत्तराखंड की नहीं है, ये आप सभी जानते हैं ये कहाँ की है। फिलहाल ये गढ़वाली, कुमाऊनी और जौनसारी ये सारी की सारी जो भी बोलियां हैं ये उत्तराखंड की बोली जाने वाली बोलियां हैं। अच्छा देखिए आपका अगला क्वेश्चन क्या है, रानी केतकी की कहानी, इसके रचयिता कौन है? इंशा अल्लाह खां, प्रेमचंद, आज्ञेय, जैनेन्द्र जी। तो दोस्तों फिलहाल क्वेश्चन नंबर 8 का जो आप लोग का राइट आंसर है यह है इंशा अल्लाह खां, इंशा अल्लाह खान। अपना उल्लू सीधा करना, इस मुहावरे का अर्थ तो आप सभी लोग जानते हैं दोस्तों ये क्या होता है। तो क्वेश्चन नंबर 9 का जो राइट आंसर है वो है अपना मतलब निकालना, ठीक है ना। निम्नलिखित में से अनाथ शब्द का विलोम शब्द क्या है? अनाथ का अन्नदाता, अबोध, दुर्बोध या फिर सनाथ। तो फिलहाल दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो आप लोग का जो 10th है इसका राइट आंसर है सनाथ। अनाथ जिसका कोई नहीं, सनाथ जिसका सब लोग, ठीक है, अनाथ का सनाथ। अच्छा देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, जो बनावटी हो, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? प्राकृतिक, कृत्रिम, प्राकृत, नैसर्गिक। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, जो बनावटी हो वो होता है आर्टिफिशियल यानी कि कृत्रिम, ठीक है ना। ओके अच्छा देखिए फिलहाल क्वेश्चन नंबर 12 देखिए क्या है, निम्नलिखित वर्णों में से पंचम अक्षर कौन सा है? घा, पा, ता या फिर मा। अगर आप लोगों ने वर्ण पढ़े होंगे तो आपको पता होगा इसमें पंचम जो अक्षर है, ठीक है, वो क्या है? तो वो है आप लोग का माँ। कौन सा अक्षर है? वो है माँ, क्योंकि ता ये आपका पहला वाला है, घा आपका चतुर्थ है और पा आपका जो है वो आपका प्रथम है, तो ये है आप लोग का पंचम अक्षर, ठीक है ना, माँ। क्लियर है। अच्छा देखिए फिलहाल हिन हिनाना शब्द ये क्या है? संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण या फिर क्रिया विशेषण है। तो दोस्तों फिलहाल आप लोग को बता दें ये जो शब्द है क्वेश्चन नंबर 13 का हिन हिनाना, ये है आप लोग का क्रिया विशेषण, ठीक है ना, क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण है आप लोग का, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट देखिए, योगा अभ्यास में कौन सी संधि है? योगा अभ्यास में कौन संधि है? दीर्घ संधि है, गुण संधि है, वृद्धि संधि है या फिर यण संधि है। दोस्तों मैंने संधि आप लोग को करा दी, अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखी तो आप लोग उसको देख लीजिएगा, ठीक है।
और उसका अगर आप लोग उसको देखना चाहते हैं तो फिलहाल आप लोग बता सकते हैं, मैं व्हाट्सअप पर आप लोग को जो है उसका लिंक सेंड कर दूंगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होगी तो आप लोग को भेज दिया जाएगा, कोई चीज़ समझ में नहीं तो आपको बता दी जाएगी। फिलहाल 14 का जो राइट आंसर है ये है दीर्घ संधि, ठीक है। योगा अभ्यास का दोस्तों जो संधि कौन सी, ये है आप लोग की दीर्घ संधि। कौन सी संधि है दोस्तों? ये है आप लोग की दीर्घ संधि। अब बात करते हैं 15 क्वेश्चन की, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त व्यंजन है? कौन सा है दोस्तों? शाह है, ला है, धा है या फिर ज्ञा है? तो दोस्तों ये है आप लोग का ज्ञा। आप लोग दोस्तों देख रहे हो यहाँ पर ज्ञा और या इन दोनों का मिक्सअप है, इसलिए दोस्तों ये क्या है, ये जो है संयुक्त व्यंजन है। अच्छा दोस्तों फिलहाल अब अगला क्वेश्चन 27 है। फिलहाल ये जो है आप लोग का मैथ्स का क्वेश्चन है और आपको दोस्तों बता दें फिलहाल जो वीडियो में आप लोग के मैथ्स नहीं आती, ठीक है, वीडियो में सिर्फ आप लोग के क्या आते हैं आपको पता ही है, हिंदी आएगी, जीएस आएगी और सिर्फ रीजनिंग आएगी, 3 टॉपिक ही आएंगे। तो मैथ्स का क्वेश्चन आप लोग के जो है दोस्तों अगर टीए का अगर आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया होगा तो इस तरीके के क्वेश्चन आप लोग को फिलहाल मिलेंगे। तो मैं यहाँ पर फिलहाल इसका सोल्यूशन नहीं करा रहा हूँ, आप लोग इसको लगा के देखिएगा, ठीक है ना। आप लोग चाहें तो अगर अभी लगाना चाहते हैं तो वीडियो को यहाँ पर पॉज कर दीजिए और क्वेश्चन आपके सामने ये रहा है, आप लोग इसको लगाइएगा। मैं फिलहाल इसका राइट आंसर बता दे रहा हूँ दोस्तों डायरेक्ट, क्योंकि अगर मैं इसे सॉल्यूशन कराने बैठूंगा तो 100 क्वेश्चन आप लोग एक साथ नहीं हो पाएंगे, ठीक है। समय जो है दोस्तों सीमित है और सारे के सारे क्वेश्चन जो है मुझे अभी कराने, इसलिए तो फिलहाल दोस्तों मैं बता दे रहा हूँ, आप लोग लगा के देखिएगा, बताइएगा कि क्या राइट आंसर होगा। और हम फिलहाल आपको बता दे रहे हैं कि 27 का जो सही आंसर है, ठीक है, वो है दोस्तों आप लोग का बी, इसका है दोस्तों 12:50 PM, ठीक है। अच्छा 28 का भी आप लोग को दोस्तों इसी प्रकार से आप लोग अगर टाइम ज़्यादा लेना चाहते हो तो वीडियो को यहाँ पर पुश कर दो, पॉज कर दो, और अगर आप लोग क्वेश्चन को लगाना चाह रहे हो तो वीडियो को पॉज करो, लगा के देखिए। मैं फिलहाल इसका राइट आंसर बता दे रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 28 का जो सही जवाब है ये है आप लोग का 30, ठीक है ना। अच्छा अब ये फिलहाल वीडियो वालों के लिए भी है क्योंकि ये रीजनिंग का क्वेश्चन है। आपको बताना है कि निम्नलिखित श्रेणी में अगला अक्षर कौन सा होगा, आई, एच, जी या फिर जे। तो क्या होगा इसका राइट आंसर? क्वेश्चन नंबर 29 का दोस्तों आप लोग को बता दें फिलहाल ये इसका राइट आंसर है, ये है आप लोग का बी, ये जो कि है आपका एच वाला, ठीक है ना। तो यही तो आप लोग को बताना था कि निम्नलिखित श्रेणी में जो है अगला अक्षर कौन सा होगा, Z, Y, X, W, T, S, R, Q, N, M, L, K। तो इसके बाद क्या आएगा, तो इस तो अगला अक्षर जो होगा वो होगा एच, ठीक है ना। तो ये फिलहाल आप सभी लोगों के लिए था 29। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 30 की, तो इसका भी आप लोगों को फिलहाल राइट आंसर बता देते हैं, आप लोग लगा कर देखिएगा ज़रूर, ठीक है। कोई भी अगर चीज़ समझ में ना आए, क्वेश्चन ना लगे तो आप लोग बता दीजिएगा, ठीक है, कौन क्वेश्चन नंबर सहित बता दीजिएगा, तो उसका सोल्यूशन भी आप लोगों को करा दिया जाएगा। आप लोग बिल्कुल भी परेशान ना होइए, ठीक है। बस पेपर ध्यान रखिए, इसको माइंड में सेट कर लीजिए कि इसी तरीके का क्वेश्चन पेपर कुछ आप लोग के सामने जो है आपके एग्जाम में आ सकता है। फिलहाल देखिए क्वेश्चन नंबर 30 का जो आप लोग को बता दें जो राइट आंसर होगा ये होगा 24 मिनट, ठीक है, लगाकर जरूर देखिएगा। अब बात करते हैं पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है। दोस्तों आप सभी को पता है पर्यावरण दिवस जो है दोस्तों ये कब मनाया जाता है, तो दोस्तों ये जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है 5 जून को। 5 जून पर्यावरण दिवस, ध्यान रखिएगा 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई, तो दोस्तों फिलहाल आपको बता दें क्वेश्चन नंबर 32 का जो आप लोग का जो राइट आंसर है विश्व स्वास्थ्य संगठन, ठीक है ना, इसकी जो स्थापना हुई है ये हुई है 1948 में। कब हुई है? ये हुई है दोस्तों आप लोग की 1948 में। क्लियर है आप सभी का, ठीक है ना। अच्छा, क्वेश्चन नंबर 33 देखिए आप लोग का क्या है। क्वेश्चन नंबर 33 देखिए क्या है, प्रकाश वर्ष इकाई है। दोस्तों प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? द्रव्यमान की, आयतन की, तापमान की या फिर दूरी की। तो दोस्तों आपको बता दें ये जो इकाई है ये है दूरी की इकाई है, ठीक है ना, आप सभी को पता ही होगा। भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है दोस्तों? भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है? H2O, H2O2, D2O या फिर O3। तो फिलहाल दोस्तों क्वेश्चन नंबर 34 का जो राइट आंसर है ये आपका D2O, ये है भारी जल का रासायनिक सूत्र, आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। क्लियर है ना इतनी बात? अब देखिए दोस्तों आप लोग का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना, जैसे कि मैंने आप लोग को बताया दोस्तों ये कब होती है। एक मिनट रुकते हैं, एक मिनट। हाँ तो दोस्तों मैंने अभी आपको बता चुका हूँ फिलहाल विश्व स्वास्थ्य संगठन, प्रकाश वर्ष ये बता दिया था, भारी जल भी बता चुके थे। अब हम लोग बात करने वाले हैं वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है दोस्तों? रमन शर्मा है, ज्ञानेंद्र वर्मा जी हैं, हरिशंकर ब्रह्मा जी हैं या फिर डॉक्टर नसीम जैदी जी हैं। तो दोस्तों फिलहाल आप लोग को बताना है कि वर्तमान जो है दोस्तों जो आपके चीफ आपके इलेक्शन कमीशन है वो दोस्तों कौन है? रमन शर्मा जी हैं, ज्ञानेंद्र वर्मा जी हैं, ठीक है। तो क्या होगा फिलहाल दोस्तों 35 का राइट आंसर। इसके अकॉर्डिंग दोस्तों आप लोग को बता देता हूँ, इसका अकॉर्डिंग जो आप लोग का फिलहाल आंसर है इस पेपर के अकॉर्डिंग ये है डॉक्टर नसीम जैदी, ठीक है ना। ओके, अगर दोस्तों आप लोग बताइएगा कि वर्तमान में इस टाइम कौन है, फिलहाल इस पेपर के अकॉर्डिंग जो इसका राइट आंसर ये है डॉक्टर नसीम जैदी। बात करते हैं दोस्तों सूचना के अधिकार की, यह अधिनियम कब पारित किया गया था? 2004 में, 3 में, 5 में या 7 में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 36 का दोस्तों जो राइट आंसर ये है 2005। जो दोस्तों आपका जो है सूचना का अधिकार, राइट टू इन्फॉर्मेशन, ठीक है ना, राइट टू इन्फॉर्मेशन RTI। तो दोस्तों जो सूचना का अधिकार है ये जो कब पारित किया गया था, तो ये किया गया था फिलहाल 2005 में किया गया था, ठीक है ना। और भूकंप अंकन किससे किया जाता है? जो भूकंप जो है मेजर किया जाता है किससे चेक करते हैं? सिस्मोग्राफ से, अल्टोमीटर से, अमीटर से या फिर बैरोमीटर से। तो भूकंप अंकन जो है दोस्तों किससे किया जाता है? तो फिलहाल आपको बता दें जो भूकंप का अंकन है, ठीक है ना, तो ये किया जाता है दोस्तों फिलहाल आप लोग का सिस्मोग्राफ से, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए फिलहाल क्या आप लोग का वर्ष 2015 के लिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार किसको प्रदान किया गया है? अंशु गुप्ता को, संजीव चतुर्वेदी जी को, या फिर इन दोनों को, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो फिलहाल दोस्तों क्वेश्चन नंबर 38 का जो आप लोग का राइट आंसर है, ठीक है, तो ये है फिलहाल आप लोग का सी वाला, ए और बी दोनों। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है फिलहाल आप लोग का 73वां संविधान संशोधन संबंधित है बाल शिक्षा, नगरीय स्थानीय निकाय, पंचायती राज व्यवस्था, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 39 का जो आप लोग का राइट आंसर है ये है दोस्तों आप लोग का फिलहाल सी वाला, पंचायती राज व्यवस्था, ठीक है। तो 73 जो आप लोग का संविधान संशोधन है ये पंचायती राज से संबंधित है, ध्यान रखिएगा आप सभी लोग। नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? कृषि में, समाज सेवा में, साहित्य में या फिर खेलकूद में। तो फिलहाल 40 का राइट आंसर बताएं तो इसका राइट आंसर आपका कृषि, ठीक है। ओके, निम्न राज्यों में से कौन सा अपनी आबादी के लिए सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्रदान करने वाला भारत का प्रथम राज्य हो गया है? तो दोस्तों 41 के बात करें तो इसका राइट आंसर है कर्नाटक, ठीक है ना। अब बात करते हैं फिलहाल दोस्तों 40 क्वेश्चन की। देखिए क्या फिलहाल 42 क्वेश्चन में आपका यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। हाँ, उत्तराखंड की महिलाओं का प्रसिद्ध <clears throat> परंपरागत आभूषण तिलहरी पहना जाता है, नाक में, पाँव में, गले में या फिर हाथ में। दोस्तों ये उत्तराखंड का पेपर है, तो यहाँ पर बता दें UPSSSC की जगह पे ये UKSSSC का पेपर है, इसलिए यहाँ पर जो है यूपी के स्थान पे आपको जो है यूके का क्वेश्चन मिल रहा है। लेकिन अगली बार जब आप लोग पेपर जैसे कि मुझे दे दोगे, ठीक है ना, तो उस हिसाब से आपका पेपर सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। इससे दोस्तों आप लोग को आइडिया लग जाएगा, काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। दोस्तों आप सभी को पता है इसी तरीके का आप लोगों का भी पेपर आने वाला है, ठीक है ना, तो बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। फिलहाल दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और शेयर जो भी आपके फ्रेंड्स हो जो भी इस एग्जाम की तैयारी करें सभी के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके, उनको भी आइडिया लग सके कि पेपर जो इस तरीके का आ सकता है। फिलहाल देखिए उत्तराखंड में जो महिलाओं का प्रसिद्ध परंपरागत जो आभूषण है तिलहरी, ये पहना जाता है। दोस्तों फिलहाल इस क्वेश्चन का जो आप लोग का राइट आंसर होगा 42 का, ठीक है ना, तो ये है दोस्तों आप लोग का फिलहाल सी वाला, गले में। अच्छा देखिए, एक कुमाऊनी के लेखक नहीं है, एक कुमाऊनी के लेखक कौन नहीं है? गुमानी, शिवदत्त सती, गौरीदत्त पांडे गौरदा जी या फिर लीलाधर जगूड़ी जी। तो फिलहाल दोस्तों बताएं क्वेश्चन नंबर 43 जो है इसका जो राइट आंसर है ये है लीलाधर जगूड़ी जी जो है इसके लेखक नहीं है, ठीक है। यही आप लोगों से पूछा जा रहा है, ठीक है ना, कि कौन जो है एक कुमाऊनी के लेखक नहीं है। अच्छा देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। प्रसिद्ध जौलजीवी मेला जो है निम्न में से किस जनपद में संपन्न होता है? आप लोग का दोस्तों पिथौरागढ़ में, अल्मोड़ा में, चमोली में या फिर देहरादून में। तो फिलहाल दोस्तों 44 का जो राइट आंसर है ये है आप लोग का ए वाला, पिथौरागढ़, ठीक है। कटारमल का प्रसिद्ध मंदिर जो है निम्न में से किस देवता का है? शिव का है, सूर्य का है, गणेश जी का या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 45 का जो राइट आंसर है ये है आप लोग का बी, सूर्य, ठीक है ना। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। आप सभी को दोस्तों पता होगा कि 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता का प्रतिशत कितना है। और इसके साथ में दोस्तों आप लोग फिलहाल कमेंट में बताइएगा कि 2011 की जनगणना के अनुसार अपने उत्तर प्रदेश में जो है महिला की साक्षरता प्रतिशत और पुरुष की साक्षरता प्रतिशत और कुल कितना दोस्तों जो है साक्षरता प्रतिशत है, ये सारी दोस्तों बातें जो है आप लोग हमें कमेंट में बताइएगा। फिलहाल 46 के जो राइट आंसर की बात करें तो इसका जो सही जवाब है ये आप लोग का 70%, ठीक है ना। अच्छा देखिए फिलहाल 47 देखिए क्या है, केंद्रीय भवन अनुसंधान संस्थान उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? रुड़की, देहरादून, अल्मोड़ा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों 47 का जो सही जवाब है ये है आप लोग का ए वाला, रुड़की, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, फिलहाल आप लोग के सामने क्वेश्चन है, कुछ मैं टाइम दूंगा और इसके बाद आप लोग बताइएगा क्या आंसर होगा। ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। एक तरफ है राष्ट्रीय उद्यान और एक तरफ है जनपद। आराम से जल्दी से जल्दी पेपर को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं क्योंकि दोस्तों फिर टाइम ज़्यादा हो जाता है और पेपर दोस्तों है जो आप लोग का भी इसमें बहुत टाइम बर्बाद होता है और हमारा भी साथ में होता है। तो पेपर को दोस्तों पूरा यहाँ पर हल कीजिए, साथ ही साथ में सॉल्व करते हुए चलिए। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो क्योंकि ज़्यादा लंबी हो जाती तो मुझे अपलोडिंग करने में बहुत प्रॉब्लम होती है, बहुत टाइम लगता है और आप लोग का भी दोस्तों देखने में भी काफ़ी समय जाता है, ठीक है ना। तो इसलिए दोस्तों मैं कोशिश करूँगा कि जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को कवर कर सकूँ। जब तक आप लोग को मैं टाइम देता हूँ आप लोग उसको लगाइए।
तो फिलहाल दोस्तों मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ कि क्वेश्चन नंबर 48 है, इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों 48 का जो सही जवाब है यहाँ पर आप लोग को बता देते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों 48 का जो सही जवाब है ये आप लोग का बी वाला, ठीक है। आप लोग देख लीजिएगा क्या है, फर्स्ट का फोर्थ है, ठीक है ना। ध्यान से देखिए दोस्तों, राष्ट्र आप लोग का जो है कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है, ये है नैनीताल में, ठीक है ना। आप लोग का सेकंड का थर्ड है, तो यहाँ से आप लोग देख लीजिए नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, ये कहाँ पर है, ये है आपका चमोली में। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, ये है आप लोग का देहरादून में। और जो बात करें लास्ट में, ये है उत्तरकाशी में गोविंद राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। अगला देखिए दोस्तों, एक तरफ है वन्य विहार, वन्य जीव विहार, एक तरफ है आपका जनपद। दोस्तों इसी तरीके से जो क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में भी आप लोग क्या आ सकते हैं। मैंने जैसा कि आज उत्तर प्रदेश की वीडियो में आप लोग को सब बताया था, ठीक है, कौन कौन से वन्य जीव विहार है हमारे उत्तर प्रदेश के, कौन कौन से मेले लगते हैं, ये सारे दोस्तों आप लोग के साथ जो है सर ने डिस्कस किए थे। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, ठीक है, या फिर ऊपर एक यहाँ पर दोस्तों जो स्क्रीन पर एक आई आइकन का बटन आ रहा होगा, इस पर क्लिक करके भी आप लोग जो है उस वीडियो को देख सकते हैं। फिलहाल अभी हम आपको बता दे रहे हैं क्वेश्चन नंबर 49 का जो सही जवाब है यह है आप लोग का बी वाला, आप लोग याद कर लीजिएगा, ठीक है। ओके, अगला क्वेश्चन देखिए फिलहाल क्या है आप लोग का, अल्मोड़ा में विवेकानंद कृषि अनुसंधान शाला जो के संस्थापक कौन है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है फिलहाल क्वेश्चन नंबर 50 का ये है बोशी सेन। कौन है दोस्तों? ये है फिलहाल बोशी सेन। अच्छा देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, नैनीताल आप सभी जानते होंगे नैनीताल के बारे में। तो नैनीताल की खोज जो है किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? हेनरी रेमजे ने, ई गार्डनर ने, या फिर E.T. Atkinson ने, या फिर पी वैरन ने। तो फिलहाल इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों आपको बता दें क्वेश्चन नंबर जो 51 है इसका जो राइट आंसर है ये है पी वैरन। क्या है दोस्तों? ये है पी वैरन। ओके, अच्छा देखिए दोस्तों आप लोग का टीए वाले हो, आपको फसलों के बारे में पता ही होगा। तो फिलहाल आप लोग बताइए कि निम्न फसलों में से विचार कीजिए कौन सी फसल जो है खरीफ की फसल है। कपास, मूंगफली, मक्का, सरसों। तो आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, तो बताइए दोस्तों कौन सी फसल इसमें से जो है खरीफ की फसल है। तो 52 का जो आप लोग का जो राइट आंसर होगा ये होगा आप लोग का बी वाला, ठीक है ना, यानी कि कपास, मूंगफली और मक्का ये जो है आपकी खरीफ की फसल है। अब बात करते हैं 53 की। देखिए दोस्तों 53 में आप लोग का क्या है, भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय है राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर, विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन, जीबी पंत विश्वविद्यालय पंतनगर, या फिर चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय कानपुर। तो फिलहाल दोस्तों 53 का जो राइट आंसर है ये है जीबी पंत विश्वविद्यालय। ध्यान रखिएगा टीए वाले तो खास तौर पे ध्यान रखिए दोस्तों, कुछ क्वेश्चन ऐसा आ सकता है बिल्कुल कृषि से रिलेटेड आप लोग का। जीबी पंत विश्वविद्यालय जो है दोस्तों, जीबी पंत विश्वविद्यालय ये पंतनगर में स्थित है और यही है भारत का प्रथम कृषि विश्वविद्यालय। उत्तराखंड को दोस्तों कितने विकास खंड में बांटा गया है यहाँ पर, कितने विकास खंड है यहाँ पर, 94, 95, 96, कोई नहीं। तो फिलहाल दोस्तों क्वेश्चन 54 की बात करें तो यहाँ पर इसका राइट आंसर ये है 95। क्लियर है ना।
हम देखते हैं दोस्तों फिलहाल क्वेश्चन नंबर 55 के देखिए क्या है, उत्तराखंड के किस जिला पंचायत को राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों आप लोगों को बता दें फिलहाल क्वेश्चन नंबर 55 का जो राइट आंसर है, ठीक है, ये है आप लोग का ए वाला, जिला पंचायत देहरादून, ठीक है ना। अच्छा देखिए फिलहाल अगला क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। मौला राम एक प्रसिद्ध थे, चित्रकार थे दोस्तों, ये पर्वतारोही थे, कत्यूरी शासक थे, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्या होगा फिलहाल इसका राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 56 का दोस्तों सही जवाब आपको बता देते हैं, तो ये है आप लोग का ए वाला, चित्रकार। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों आप लोग का क्या है, निम्न तिथियों में से किस तिथि को उत्तराखंड में हिमालय दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है 57 का, ये है आप लोग का ए वाला, 9 सितंबर को। 58 की बात करते हैं दोस्तों, गुप्ताओं द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के को क्या कहा जाता था? रूप का, दिनार, पर्ण या कर्षप। तो ये तो फिलहाल बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन आप सभी को पता ही होगा। 58 का दोस्तों जो राइट आंसर है यहाँ पर ये क्या है, ये है दोस्तों आप लोग का ए, रूप का, ठीक है ना। अच्छा दोस्तों जो आपकी बाइनरी नंबर होते हैं जो कंप्यूटर में होता है दोस्तों, द्विधारी जो लिखा है यहाँ पर, द्विआधारी अंक प्रणाली में 10 क्या है, ठीक है ना, 10 क्या है ये आपका 1 और 0, ये क्या है आपका 2 है, 6 है, 4 है या फिर 10 है। तो क्वेश्चन नंबर फिलहाल 59 का जो राइट आंसर है ये आप लोग का जो है द्विआधारी प्रणाली है, ठीक है ना। ये 10 नहीं आपका, ये 1 और 0 लिखा है, ठीक है ना। आप लोगों को कन्वर्सन तो आता होगा ना, कन्वर्ट करना, डिजिटल नंबर को आपको उसमें कन्वर्ट करना और उस नंबर को दोस्तों जो है बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करना, अगर नहीं आता तो आप लोग बता सकते हैं, मैं आप लोग को वो भी सिखा दूंगा। फिलहाल अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 60 की। कंपाइलर, ये कंप्यूटर के क्वेश्चन है कुछ। कंपाइलर और दोस्तों आपको इंटरप्रेटर के बारे में पता होगा, जिन लोगों ने भी दोस्तों जो है CS से अगर दोस्तों बीटेक कर रखा होगा तो उनको पता होगा। फिलहाल कंपाइलर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो परिवर्तित करता है, किसको परिवर्तित करता है, ये जो दोस्तों जो है परिवर्तित करता है आप लोग के हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में, ठीक है ना। हाई लेवल लैंग्वेज से मशीन लैंग्वेज में चेंज करता है, यानी कि सी वाला सही है, उच्च स्तरीय भाषा से मशीनी भाषा में। URL इसकी फुल फॉर्म आपको पता होगी, आपको क्या होती है दोस्तों, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर, ठीक है ना। क्या होती है दोस्तों ये, इसकी जो होती है 61 का जो राइट आंसर है ये आप लोग का सी वाला, universal resource locator, sorry universal resource locator होती है। और निम्नलिखित में से कौन सा समूह जो है कंप्यूटर के केवल इनपुट डिवाइस से संबंधित है? माउस, कीबोर्ड, प्लॉटर। तो यहाँ पर दोस्तों प्लॉटर आपका ये हो गया आउटपुट हो गया, माउस, कीबोर्ड, स्कैनर, तो यही लग रहा है दोस्तों, माउस भी आपका इनपुट है, कीबोर्ड भी इनपुट है और स्कैनर भी इनपुट है। बाकी आपका देखिए यहाँ पर मॉनिटर ये आपका आउटपुट है, प्लॉटर आउटपुट और प्रिंटर ये आउटपुट है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो गया, ये हो गया बी वाला। अब बात करेंगे दोस्तों फिलहाल क्वेश्चन नंबर 63 की। MS power point में स्लाइड को प्रारंभ करने के लिए कौन सी कुंजी या संयोजन की जो है दबाई जाती है? तो दोस्तों 63 का दोस्तों सही जवाब है ये होगा आप लोग का 1 F5 computer में जो बटन होता है F5 का, ठीक है, ये दबाई जाती है स्लाइड को स्टार्ट करने के लिए। और 0 और 1 की भाषा दोस्तों आपको पता ही है दोस्तों, ये क्या कहलाती है, ये कहलाती है बाइनरी भाषा, यानी कि बाइनरी लैंग्वेज। 64 का दोस्तों राइट आंसर क्या है? तो दोस्तों ये है आप लोग का ये वाला बाइनरी भाषा। क्योटो प्रोटोकॉल किससे संबंधित है दोस्तों? 65 का जो राइट आंसर है क्योटो प्रोटोकॉल, तो ये है दोस्तों फिलहाल आप लोग का जलवायु परिवर्तन से है। डेंगू बुखार किसके द्वारा होता है दोस्तों? जीवाणु, प्रोटोजोआ, कवक, विषाणु। मैंने दोस्तों आप लोग को मानव रोग बताया था, ठीक है ना, तो उसमें मैंने बताया था कवक द्वारा होने वाले रोग, जीवाणु द्वारा होने वाले रोग, विषाणु द्वारा होने वाले रोग, जीवाणु द्वारा, तो ये सारी बातें मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस की थी। अगर आप लोगों ने हमारे मानव रोग वाली वीडियो नहीं देखी तो उसको ज़रूर देख लीजिए, ताकि ये सारे के सारे रोग, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ, विषाणु, अगर इस टाइप का क्वेश्चन कोई भी अगर एग्जाम में आ जाता है तो वो आप लोग का आराम से हो जाएगा, ठीक है ना। तो फिलहाल आप लोग हमें व्हाट्सएप पर बता सकते हैं, ठीक है। अगर लिंक अगर आपको नहीं मिल पा रहा है उसमें डिस्क्रिप्शन में, तो फिलहाल तो आपको वहाँ मिल जाएगा। अगर डिस्क्रिप्शन में लिंक नहीं मिल रहा है तो आप लोग फिलहाल व्हाट्सएप पर सजेस्ट कर सकते हैं, वरना आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। जिसको भी वीडियो चाहिए उसको बिल्कुल मिल जाएगी, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो फिलहाल दोस्तों 66 का जो राइट आंसर है ये आप लोग का डी वाला विषाणु द्वारा होता है। अर्जुन पुरस्कार किससे संबंधित है? चलचित्र से, साहित्य से, खेलकूद से, चित्रकला से। तो आप सभी को पता है दोस्तों ये किससे संबंधित है अर्जुन पुरस्कार, तो ये है खेलकूद से संबंधित। 67 का दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? ये होगा आप लोग का बी वाला। क्लियर है ना? ओके, अब दोस्तों बात करते हैं फिलहाल इसके बाद अगले क्वेश्चन की। स्वतंत्र भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? C Rajagopalachari, Rajendra Prasad, Lord Canning या फिर लॉर्ड माउंटबेटन। तो दोस्तों 68 का जो राइट आंसर आपको बता देते हैं ये है सी राजगोपालाचारी। स्वतंत्र भारत के जो अंतिम गवर्नर जनरल थे तो ये थे सी राजगोपालाचारी। उत्तराखंड में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? देहरादून, ऋषिकेश, कोटद्वार या फिर हल्द्वानी। 69 का दोस्तों आपको बताएं ये राइट आंसर है, ये आप लोग का ऋषिकेश है। और अगला देखिए क्या आपका नैनी सैनी हवाई पट्टी परियोजना ये किस जनपद पर स्थित है? उत्तरकाशी, चमोली, पिथौरागढ़ या फिर रुद्रप्रयाग। तो दोस्तों 70 का जो राइट आंसर आपको बता दें, ठीक है ना, समय सीमित है और जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को कवर करना है, तो जल्दी जल्दी दोस्तों पढ़ते हैं। फिलहाल मैं आपको डायरेक्ट आंसर बता दूंगा, ठीक है, क्वेश्चन पढ़ते हैं और सीधे आंसर बताते हैं। अगर आप लोग को ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को पुश कर सकते हैं क्वेश्चन के तुरंत बाद ही। तो फिलहाल 70 का दोस्तों जो राइट आंसर होगा ये होगा पिथौरागढ़, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों क्या है, एक ग्राम पंचायत में कम से कम अधिकतम कितने वार्ड होते हैं? 3 से 15, 5 से 15, 5 से 11 यानी कोई नहीं। तो दोस्तों 71 का जो राइट आंसर है फिलहाल ये आप लोग का बी वाला 5 से 15 होते हैं, ठीक है ना, 5 से 15, 5 से 15, क्लियर है, ओके। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? चौधरी वीरेंद्र सिंह है, वेंकैया नायडू हैं या फिर नितिन गडकरी हैं या फिर इनमें से कोई नहीं। दोस्तों क्या होगा इसका राइट आंसर? क्वेश्चन नंबर 72 का दोस्तों जो राइट आंसर आपको बता दें यह है चौधरी वीरेंद्र सिंह। उत्तराखंड के विकास मंत्री तथा पंचायती राज मंत्री कौन है? तो दोस्तों यहाँ के जो ग्राम विकास और पंचायती राज मंत्री हैं दोस्तों आपको पता होना चाहिए। अपने उत्तर प्रदेश के भी आप लोग को पता अगर होंगे तो आप लोग कमेंट करके फिलहाल बताइएगा। फिलहाल मैं 73 का आप लोग को राइट आंसर बता देता हूँ, ये थे प्रीतम सिंह, ठीक है ना, ये थे प्रीतम सिंह। और अब बात करेंगे मनरेगा में प्रतिवर्ष प्रति परिवारों को कितने दिन का रोजगार दिया जाता है? 101 दिन, 99, 150, 100 दिन। तो दोस्तों 74 का जो राइट आंसर है तो ये है 100 दिन का।
अच्छा, मनरेगा के अंतर्गत कम से कम कितने प्रतिशत जो है काम कृषि से संबंधित होने चाहिए? 80, 60, 70%, कोई नहीं। 75 का दोस्तों राइट आंसर है ये फिलहाल आप लोग का बी वाला, ठीक है ना। I hope आप सभी लोग समझ रहे होंगे, साथ में याद करते हुए चलेगा और इससे बिल्कुल आपकी प्रैक्टिस हो सकती है, आपको बहुत हेल्प मिलेगी इस पेपर से। और वीडियो को दोस्तों शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पेपर पहुंच सके। और हम दोस्तों आप लोगों के लिए जो ऐसे ही पेपर आप लोग जैसे कि जैसे मुझे पेपर फिलहाल आप लोग प्रोवाइड कराते रहेंगे उसी हिसाब से मैं आपको सोल्यूशन देता रहूँगा, ठीक है ना। तो इससे आप और हम साथ में मिलकर दोस्तों जो है बहुत सारा सिलेबस एक साथ कवर कर सकते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल आप लोग हमें सजेस्ट कर सकते हैं, अगर आपके पास भी कोई अगर पेपर है प्रीवियस ईयर का और उसकी अगर आंसर की भी है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आंसर की भी अगर आप लोग के पास है तो उसको भी आप लोग जो है सेंड कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल पूरा पेपर अगर जैसे कि आप सभी लोग करेंगे तो इससे क्या होगा दोस्तों, क्या सब लोग जब मेहनत करेंगे तो दोस्तों हम लोग का सिलेबस एक साथ में बहुत सारा कवर हो जाएगा, बहुत सारे क्वेश्चन पढ़ने को मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो मैं अकेले इस तरीके से क्वेश्चन बना रहा था, ला रहा था, आप लोगों के लिए ढूंढ रहा था, सर्च कर रहा था। अब मैं दोस्तों ये सोच रहा हूँ कि आप सभी को दोस्तों अगर ऐसा करने को लिए कह दिया जाएगा तो इससे दोस्तों क्या होगा, हम तो कर ही रहे हैं और आप सब लोग मिलकर भी दोस्तों करेंगे। इससे दोस्तों क्या हम सबको जो है कुछ ना कुछ हमेशा नया सीखने को मिलता रहेगा ना। तो फिलहाल दोस्तों आपको बता दें क्वेश्चन नंबर 75 का जो राइट आंसर है ना कितना है दोस्तों, ये है आप लोग का बी वाला 60%। और 76 की दोस्तों राइट आंसर की बात करते हैं दोस्तों, 76 का जो सही जवाब है आपको बता दें ये है हैदराबाद, ठीक है ना। राष्ट्रीय ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज संस्थान ये कहाँ स्थित है, तो ये हैदराबाद में स्थित है। इंदिरा अम्मा भोजनालय योजना जो है कब प्रारंभ की गई थी, तो फिलहाल दोस्तों ये जो योजना है कब प्रारंभ की गई थी, तो ये की गई थी 15 अगस्त 2015 में। अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है फिलहाल किसान पेंशन योजना के अंतर्गत 60 वर्षों से अधिक आयु तक के किसान को कितनी पेंशन दी जाती है? 800 रुपये प्रति माह, 900 रुपये, 600 रुपये प्रति माह। तो कितना होगा राइट आंसर 78 का जो सही जवाब है ये आप लोग का दोस्तों ए वाला 800 रुपये प्रति माह, ठीक है ना। ओके, 135 डिग्री को रेडियन में कितना लिखेंगे आप लोग? 3/2 पाई, 3 पाई बाई 4, 6 पाई बाई 7 या पाई बाई 6। तो दोस्तों आप लोग को डिग्री को रेडियन में चेंज करना आता ही होगा, ठीक है ना। तो दोस्तों आपको बता दें फिलहाल 79 का जो आप लोग का सही जवाब है ये है दोस्तों 3 पाई बाई 4, ठीक है ना। पाई की वैल्यू आपको पता है दोस्तों कितनी होती है, ये होती है आप लोग की 180 डिग्री। आप लोग चाहें तो पाई की वैल्यू यहाँ से पुट करके अपना 135 निकाल सकते हैं, अगर आपको नहीं आता तो आप लोग ऐसा करके देख सकते हैं। फिलहाल मनरेगा योजना में मजदूरों को मजदूरी का भुगतान किया जाता है कैसे, तो दोस्तों ये जो जिस प्रकार से किया जाता है इसको बोलते हैं बैंक खाते से। किससे किया जाता है? ये बैंक खाते से किया जाता है। सैम मुखेम मंदिर कहाँ स्थित है दोस्तों? ये जो मंदिर है किसका है? विष्णु जी का है, देव शिव जी का है, देवी जी का है या फिर नागराजा जी का है? तो दोस्तों 81 का जो आपको बताएं सही जवाब ये है नागराजा जी का, ठीक है ना। उत्तराखंड के दोस्तों जो है सबसे गहरी झील कौन सी? दोस्तों उत्तराखंड की जो सबसे गहरी झील है क्वेश्चन नंबर 82 का इसका राइट आंसर है दोस्तों यह है नौकुचिया ताल झील, ठीक है ना। केदारनाथ में जल आपदा कब आई थी? तो आप सभी को दोस्तों पता है ये कब आई थी दोस्तों। केदारनाथ में जल आपदा दोस्तों ये आई थी आपकी जून 2013 में। पिरान कलियर दोस्तों ये कहाँ स्थित है? पिरान कलियर हरिद्वार, देहरादून, रुड़की के नज़दीक या फिर रायवाला।
तो फिलहाल दोस्तों क्वेश्चन नंबर 84 के राइट आंसर की बात करते हैं, यह है रुड़की के नज़दीक पिरान कलियर। अब बात करते हैं दोस्तों फिलहाल क्वेश्चन नंबर 85 के, आइए देखते हैं क्या है। देखिए क्वेश्चन नंबर 85 में क्या है, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की स्थापना निम्न में से किसने की थी? तो दोस्तों फिलहाल 85 का जो सही जवाब है आपको डायरेक्ट बता देते हैं, यह है डॉक्टर बोसी सेन। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या है, उत्तराखंड के कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंट भाग जो है पर्वतीय है? तो फिलहाल दोस्तों क्वेश्चन नंबर 86 का जो आप लोग का राइट आंसर है ये है आप लोग का दोस्तों 86%, ठीक है ना। उत्तराखंड का कुल क्षेत्रफल का कितना परसेंट भाग जो है पर्वतीय है, तो यह है 86%। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, मैती आंदोलन के दोस्तों प्रणेता कौन है? दोस्तों मैती आंदोलन यानी कि क्वेश्चन नंबर 87, इसका राइट आंसर क्या होगा आपको डायरेक्ट बता देते हैं। इसका जो सही जवाब है ये है कल्याण सिंह रावत जी है। अब बात करते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों फिलहाल यहाँ पर आप लोग का क्या है, उत्तराखंड राज्य की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो ये क्या है दोस्तों, कोटली भेल जल विद्युत परियोजना, विष्णु प्रयाग जल विद्युत परियोजना, टिहरी जल विद्युत परियोजना या फिर मनेरी भाली जल विद्युत परियोजना।
वाह,
तो क्या होगा दोस्तों इसका राइट आंसर? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 88 का जो राइट आंसर है ये आप लोग का टिहरी जल विद्युत परियोजना, आप सभी को दोस्तों पहले भी मैंने बताया था जैसा कि।
सी होगा।
अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 89 की, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी यानी कि नेशनल डिफेंस अकेडमी ये कहाँ स्थित है? वेलिंगटन में, देहरादून में, नई दिल्ली में या फिर खड़क वासला जी में। तो दोस्तों फिलहाल 89 का जो आप लोग का राइट आंसर है ये आप लोग का यही खड़क वासला जी में जो है राष्ट्रीय रक्षा अकादमी ये स्थित है। अगर आप लोग दोस्तों ज़्यादा टाइम लेना चाहते हैं तो यहाँ पर वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपने आंसर को चेक कर सकते हैं। फिलहाल समय सीमित है और हम लोग को क्वेश्चन जो ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करने हैं अभी, और पहुँच चुके हैं दोस्तों फिलहाल में क्वेश्चन नंबर 90 पर। उच्चतम झरना दोस्तों ये कहाँ स्थित है? ब्राजील, अमेरिका, वेनेजुएला या फिर जाम्बिया में। तो दोस्तों 90 का जो आप लोग का राइट आंसर है ये आप लोग का वेनेजुएला में। ध्यान रखिएगा उच्चतम झरना जो है कहाँ स्थित है, ये है वेनेजुएला में। अब आप लोग को जो है असंगत शब्द जो है चुनना है, बैट, रन, कैच या फिर पंच। अगर आप लोगों ने दोस्तों जो शब्दावली पढ़ी होगी गेम वाली स्पोर्ट्स में, ठीक है ना, खेल की शब्दावली पढ़ी होगी, तो आपको चेक करना है कि यहाँ पर जो है असंगत शब्द जो है कौन सा है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 91 की अगर बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ये आप लोग का पंच, ठीक है ना। ये बैट है, कैच है, रन है, ये सारे आपके क्रिकेट से संबंधित, जबकि ये पंच वाला दोस्तों ये है जो क्रिकेट से संबंधित नहीं है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 92 की, इंसुलिन हार्मोन जो है निम्न में से किसके द्वारा स्रावित होता है? तो दोस्तों ये जिसके द्वारा स्रावित होता है ये होता है अग्नाशय के द्वारा, ठीक है। इंसुलिन हार्मोन जो है दोस्तों ये जो स्रावित होता है ये होता है अग्नाशय के द्वारा। अब कुछ क्वेश्चन आते हैं दोस्तों आप लोग के सामने रीजनिंग के हैं और ये बहुत ही सिंपल हैं, आप सभी को पता ही होंगे। जैसे कि यहाँ दे रखा है 1, 4, 9, 16, 25, तो यहाँ पर दोस्तों ये कौन सा नंबर आएगा? तो ये है दोस्तों 1 का स्क्वायर, 2, 3, 4, 5, तो 6 का स्क्वायर क्या होगा? तो ये होगा 36। अब बात करते हैं फिलहाल दोस्तों क्वेश्चन नंबर 94 के। देखिए यहाँ पर आपका एक लुप्त शब्द रखा है A C A E A G A I A। तो दोस्तों अगली बार में आप लोग का कौन सा करेक्टर आएगा? तो दोस्तों फिलहाल 94 का जो राइट करेक्टर जो आएगा, जो सही आंसर है वो है फिलहाल के आएगा, ठीक है ना। 94 का दोस्तों सही जवाब है ये के आएगा। क्लियर इतनी बात?
ठीक है ना। सी के बाद देखिए डायरेक्ट आपका ई आ गया, डी छोड़ के ई के बाद आपका आ गया जी, जी के बाद एच छोड़ा आई, आई के बाद जे छोड़ा तो के आ जाएगा। क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पर आ जाएगा आप लोग का के, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के। दोस्तों आप लोग यहाँ देखिए कि यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह की जगह पर दोस्तों जो है कौन सा नंबर आएगा आपका, यहाँ पर 10, 9, 12, 6, 3, 1, 2 ये आपको दे रखा है, ये आपके ऑप्शन है 1, 2, 3, 4। तो फिलहाल दोस्तों आपको बताना है कि क्या राइट आंसर आएगा। तो क्वेश्चन नंबर 95 का दोस्तों जो सही जवाब है फिलहाल आपको बता देते हैं, ये आएगा यहाँ पर 2 आएगा, ठीक है। तो आप लोग फिलहाल चेक करके बताइएगा कि 2 यहाँ पर कैसे आएगा, फिलहाल मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। एक परीक्षा में आभा ने रिया से ज़्यादा अंक पाए और राहुल ने आभा से कम अंक प्राप्त किए, तो सबसे कम अंक किसने पाए? तो दोस्तों जाहिर सी बात है दोस्तों इसका जो राइट आंसर है यहाँ पर आपको जानकारी जो पूरी तरीके से नहीं दे रखी है, ठीक है ना। तो इसका दोस्तों क्या है, जानकारी फिलहाल प्राप्त नहीं है। और यहाँ पर बात करते हैं फिलहाल क्वेश्चन नंबर 97 की। अगर m का अर्थ है दोस्तों प्लस और n का अर्थ है माइनस, p का अर्थ है मल्टीप्लाई, तो दोस्तों इस प्रकार इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पर m के आपको n की जगह माइनस करना है, p की जगह दोस्तों आप लोग को क्या करना है, मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है ना। और यहाँ पर m दे रखा है इसकी जगह प्लस करना है और जहाँ p दे रखा है उसकी जगह मल्टीप्लाई करनी है। तो इसका आप लोग जब सॉल्व करेंगे तो आप लोग का जो राइट आंसर आएगा फिलहाल 97 का ये आ जाएगा आप लोग का 5 आ जाएगा, ठीक है। अब फिलहाल बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 98 की। 3 के प्रथम 5 गुणकों का योग कितना होता है? 3 के प्रथम 5 गुणकों का योग, जैसे कि 3, ठीक है, 9, 6, सॉरी 3 है, ठीक है, 6 है, 9 है, ठीक है ना। 3 का पहाड़ा लिखना है कुल मिला के आपको, 12, 15, इनका आप लोग को जोड़ना है तो कितना आ जाएगा दोस्तों, इसका राइट आंसर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर 98 का, ये आ जाएगा आप लोग का 45, ठीक है। अब बात करते हैं फिलहाल अगले क्वेश्चन की। सुनीता 1 घंटे में 2700 वर्ड जो है टाइप कर सकती है, तो 3 मिनट में दोस्तों वो जो है कितने शब्द टाइप कर लेगी, ठीक है। तो उसका दोस्तों फिलहाल आपको बता दें क्वेश्चन नंबर 99 का जो सही जवाब है ये है दोस्तों आप लोग का 135 शब्द। और इसके बाद बात करेंगे लास्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 100 की। 25 छात्रों की जो है औसत आयु अगर 17 वर्ष है, तो यदि इसमें हम अध्यापक की आयु भी जोड़ दें तो यह औसत और जो आयु है वो 1 वर्ष बढ़ जाती है, तो अध्यापक की उम्र कितनी होगी। तो ये मैंने आपको ट्रिक बताई थी एवरेज में, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे एवरेज वाले टॉपिक को नहीं देखा तो उसको देख लीजिएगा, उसके बाद आप लोग के क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। फिलहाल मैं आप लोग को डायरेक्ट आंसर अभी बता देता हूँ। इसका दोस्तों जो सही जवाब है यह है 43 वर्ष, ठीक है। ये कैसे आया, ठीक है, तो अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा आप लोग उसको देख लीजिएगा, तभी आपको क्वेश्चन ये समझ में आ जाएगा। फिलहाल आप लोग लगा के देख सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। I hope आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं दोस्तों आप लोगों से फिर आप लोग एक और नेक्स्ट पेपर के साथ। तो आप लोग के पास अगर कोई भी प्रीवियस ईयर के पेपर हो तो आप लोग बिल्कुल सजेस्ट कर सकते हैं, नीचे मैंने ग्रुप दे रखा है, ठीक है, उस ग्रुप पर आप लोग शेयर कर सकते हैं। नंबर भी नीचे मैंने प्रोवाइड करा रखा है डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से जाके आप लोग पेपर प्रोवाइड करा दीजिए, जिससे कि दोस्तों आप सभी लोग अगर हमें सजेस्ट करोगे तो आप और हम साथ में मिलकर जो है दोस्तों कई सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकेंगे एक साथ में, ठीक है। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।